आज की इस वीडियो में आपको HECL Recruitment 2022 की तरफ से एक वैकेंसी आई है, इसके बारे में बताने वाला हूँ। डिप्लोमा बीटेक वाले के लिए इसमें वैकेंसी है। Civil, mechanical, electrical, electronics, computer science और इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए इसमें इसमें वैकेंसी है। तो मैं आप लोग को डिटेल्स में बताऊंगा। फ्रेशर एलिजिबल है, ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो के अंदर जरूर देखते रहिए। लाइक नहीं किया जरूर से लाइक कर दीजिए और इसी तरह के वीडियोज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है। ये जो वैकेंसी आ रही है हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से। इसका लोकेशन झारखंड है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, रांची रहने वाली है और एडवर्टाइजमेंट नंबर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। सबसे पहले मैं सभी वैकेंसी में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ही बात करता हूँ ताकि जो लोग एलिजिबल नहीं होते हैं उनका टाइम वेस्ट नहीं होता है। तो इसमें जो वैकेंसी अभी निकली है डिप्लोमा और बीटेक वालों के लिए पोस्ट पे आपको अप्रेंटिस पोस्ट पे वैकेंसी निकली है, जिसमें civil, mechanical, electrical, triple E, electronics, mechanical और कंप्यूटर साइंस, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ये सभी ब्रांच से निकल कर अभी आ रही है डिप्लोमा बीटेक दोनों वालों के लिए। डिप्लोमा वालों के लिए ग्रेजुएट अप्रेंटिस और डिप्लो सॉरी बीटेक वालों के लिए ग्रेजुएट अप्रेंटिस और डिप्लोमा वालों के लिए टेक्नीशियन अप्रेंटिस आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। टोटल नंबर ऑफ जो पोस्ट है 74 पोस्ट के लिए इसमें वैकेंसी अभी आउट की गई है। तो अगर आप लोग इसमें एलिजिबल होते हैं, इंटरेस्टेड होते हैं तो ज़रूर से अप्लाई कर सकते हैं। नहीं होते हैं तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा, जिनसे कि मुझे मोटिवेशन मिलते रहती है आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी रिक्रूटमेंट लाने के लिए। मिनिमम क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका ये सभी ब्रांच से अगर आप लोग बी बी टेक कर रखे हैं या डिप्लोमा कर रखे हैं तो इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम क्वालिफिकेशन जो मार्क है आपका यहाँ पर देख पाएंगे, आपको 50% मार्क्स मिनिमम रहना चाहिए जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए, और SC ST category candidate के लिए 45% मार्क्स से भी आप पास अगर हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सेम आपका डिप्लोमा होल्डर वालों के लिए भी दिया गया और बीटेक वालों के लिए भी, दोनों के लिए सेम यहाँ पर दिया गया है। आप अपने लाइफ टाइम में एक ही बार अप्रेंटिस कर सकते हैं और जब आप पास आउट हुए हैं उसके अगले 3 साल के अंदर में ही कर सकते हैं। तो ये अप्रेंटिस का रूल है, नियम है। और कहीं पर भी आप अप्रेंटिस कर रहे हैं तो आप कहीं पर भी दूसरे जगह अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अपने लाइफ टाइम में एक ही बार अप्लाई कर सकते हैं। सॉरी, अप्लाई तो ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन कर सकते हैं एक ही बार आप अप्रेंटिस कहीं पर भी। यहाँ पर उसको आप पढ़ पाएंगे, candidate who have completed 3 year after acquiring the prescribed educational qualification as on date of reckoning, यहाँ पर जो दिया गया है कट ऑफ डेट 20/9/2022, shall not be eligible for apprenticeship under apprenticeship act 1961। तो ये एक्ट के अनुसार से जो भी कैंडिडेट ऐसे हैं जो 3 ईयर जिसका पास आउट हो गया है वो लोग अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो आप अगर 2020 में या 2022 में पास आउट हो रहे हैं तो अगले 3 साल यानी कि 2025 तक ही आप लोग कहीं पर भी अप्रेंटिस कर पाएंगे। 2025 के बाद कहीं पर भी अप्रेंटिस करने के लिए आप लोग एलिजिबल नहीं होंगे। तो इसको ध्यान में रखिएगा, जो भी न्यूली पास आउट होते हैं उनके लिए मौका रहता है कि एक साल के अंदर में आपको कहीं मौका मिलता है तो कर लीजिए, और बाद में आपको बहुत सारे एग्जामिनेशन की तैयारी करने होंगे तो आपको फिर टाइम नहीं मिलता है। तो इसीलिए बेटर रहता है जब आप पास आउट होते हैं न्यूली तभी आपको अगर कहीं मौका मिलता है तो कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो आपका एज 18 से 30 के बीच में होना चाहिए, 20/9/2022 के अनुसार से कैलकुलेट किया जाएगा और कुछ रिलैक्सेशन भी आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएगी। इसमें जो पीरियड ऑफ अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग की रहने वाली है वो 12 मंथ्स ड्यूरेशन की आपकी इसमें रहने वाली है।
ग्रेजुएट एंड डिप्लोमा होल्डर्स के लिए। इसमें आपको यहाँ पर दिया गया है डेट ऑफ रिकॉनिंग जो है आपका बीस नौ दो हज़ार बाईस है, जो कट ऑफ डेट है। उसके बाद बात करें सिलेक्शन मेथोडोलॉजी की, तो इसमें आपका सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो percentage of marks in graduation या डिप्लोमा हंड्रेड परसेंट आपका रहने वाली है। यानी कि जो भी आपका डिप्लोमा और बीटेक में मार्क आया है उसी के आधार पर आपका इसमें मेरिट बेसिस पर सिलेक्शन होने वाली है, कोई भी आपका एग्जाम्स नहीं लिया जाएगा। तो जो भी आपका मार्क आया है उसी के आधार पर आपको इसमें शॉर्ट लिस्ट होंगे। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे यहाँ पर आप लोग इसको देख सकते हैं। ये सभी डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे जब आपका इसमें शॉर्ट लिस्ट होंगे तब। अप्लाई करने से पहले आप लोग नेट्स पोर्टल पर विजिट करके यहाँ पर रजिस्टर ज़रूर से कर लीजिएगा। यहाँ पर देख सकते हैं जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो बी बी टेक हैं, डिप्लोमा होल्डर्स हैं, उनके लिए कहीं पर भी आप अप्लाई कीजिएगा अप्रेंटिस के लिए तो आपको नेट्स पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करना बेहद ही ज़रूरी है, क्योंकि इसी के थ्रू आप लोग कहीं पर भी अप्लाई कर पाएंगे अप्रेंटिस वाले की वैकेंसी को। उसके बाद बात करते हैं how to apply, कैसे इसको अप्लाई करना है। तो ये जो फॉर्म है ऑफलाइन आपको अप्लाई करने होंगे। एलिजिबल कैंडिडेट जो भी हैं इंटरेस्टेड हैं वो लोग ऑफलाइन मोड से इसको अप्लाई कर सकते हैं। ऑफलाइन कैसे अप्लाई करना है तो आपको एक इन्वेलप खरीदना है, उसको आपको जो भी डॉक्यूमेंट सब है उसमें अटैच कर दीजिएगा और इसको भेज देना है ये एड्रेस पर। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे ये एड्रेस दिया गया है, इस एड्रेस पर आपको भेज देना देना है। यहाँ पर देख पाएंगे स्टार्टिंग डेट जो है सोलह अगस्त दो हज़ार बाईस से स्टार्ट हो चुका है और बीस नौ दो हज़ार बाईस इसका लास्ट डेट है पाँच बजे शाम तक। इस डेट के बाद पहुँचेगा तो वो रिसीव नहीं होगा, आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा या कैंसिल हो जाएगा। तो अगर आप इस डेट तक पहुंचा सकते हैं बीस नौ दो हज़ार बाईस तक तो आप लोग ही इसमें अप्लाई कीजिएगा, अदरवाइज इसमें अप्लाई नहीं कीजिएगा। एक अजीब चीज़ इसमें देखने को मिला है कि इसमें एप्लीकेशन फ़ी का डिमांड किया गया है। अभी तक जितने भी मैंने एप्लीके जो भी मैंने अप्रेंटिस की वैकेंसी बताई है अपने चैनल के माध्यम से, या जो भी अप्रेंटिस की वैकेंसी आती है किसी में भी एप्लीकेशन फ़ी का डिमांड नहीं किया जाता है। लेकिन ये जो है आपको इसमें एप्लीकेशन फ़ी का डिमांड किया गया है, जो कि जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए इसमें पाँच रुपये का एप्लीकेशन फ़ी डिमांड किया गया है, जो कि यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे एप्लीकेशन प्रोसेसिंग फ़ी के तौर पर यहाँ पर आपको पाँच सौ रुपये देने होंगे और S C S T P W D candidate के लिए एक सौ पचास, एक सौ पच्चीस रुपये का एप्लीकेशन फ़ी देने होंगे। इसको आपको ऑनलाइन नहीं पे करने हैं, यहाँ पर डिमांड ड्राफ्ट आपको किसी बैंक जा कर के बनाना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं डिमांड ड्राफ्ट आपको बनाना होगा हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन लिमिटेड के नाम से, पेबल एट रांची। ये आप लोग किसी भी बैंक में जा कर के इसको बना सकते हैं। आप लोग इसको बोलिएगा कि इस नाम से आपको बनाना है डिमांड ड्राफ्ट, तो उसका फॉर्म आएगा, वो भर करके आप लोग को ये बना करके इन्वेलप में आपको देना होगा वो जो डिमांड ड्राफ्ट है वो। तो अगर आप लोग इसमें इंटरेस्टेड हैं तो ही इसमें अप्लाई कीजिएगा, अदरवाइज इसमें अप्लाई नहीं कीजिएगा। और अदर कंडीशन जो इसमें दी गई है, स्टिपेंड आपको आठ हज़ार पर मंथ दिया जाएगा डिप्लोमा होल्डर्स के लिए और ग्रेजुएट इंजीनियर्स के लिए आपको नौ हज़ार पर मंथ आपको इसमें दिया जाएगा। इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा इंपॉर्टेंट डेट। यहाँ पर सोलह अगस्त से अप्लाई कर सकते हैं, बीस बीस नौ दो हज़ार बाईस तक अप्लाई कर पाएंगे। और इसका जो डेट ऑफ पब्लिकेशन है मेरिट लिस्ट का वो सेकेंड वीक ऑफ अक्टूबर में, और इसका काउंसलिंग का जो डेट है वो थर्ड वीक ऑफ अक्टूबर में दिया गया है। तो ये था इसका डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन। I hope आप इसको समझे होंगे। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए इसी तरह के वीडियोज़ आपको देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you.